तो आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ ऐसी इंटरेस्टिंग थिंग जो कि आप काफ़ी टाइम से अमेजॉन फ्लिपकार्ट पे सर्च कर रहे हो कि बेसिकली एक रूम डेकोरेटिंग सामान है, मतलब कि एक RGB light है जिसके लिए मैं कब से वेट कर रहा था, मतलब कि काफ़ी टाइम से लेने का सोच रहा था। बट उसमें क्या था कि ऑनलाइन आपको जैसा दिखाता है, मतलब कि ऑनलाइन कई सेलर ऐसा होता है कि RGB light के फोटोज़ तो कई सारे मस्त मस्त डाल देते हैं, पर RGB light होती घटिया है, मतलब कि जो दिखाते हैं वो होती नहीं है। और आपको भी कौन सी RGB light एग्जैक्टली लेनी है वो इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और इसी वीडियो में आपको बताऊंगा रूम के अंदर, मॉनिटर के ऊपर, मॉनिटर के पीछे, pc के अंदर या फिर pc के RGB सेक्शन को कैसे ये लाइट कनेक्ट करना, मतलब pc pc के अंदर से आप इस लाइट को कैसे कंट्रोल कर पाएंगे, उसी के बारे में इस वीडियो में बात करने वाला है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम है Kishan Dave, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल KDTECH में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
है, इंडियन ब्रांड है जो कि मैन्युफैक्चर करते हैं ये RGB light और इनके कंट्रोलर्स। ये बेसिकली स्मार्ट होम प्रोडक्ट्स बनाते हैं, जैसे कि वाईफाई लाइट हो गया, इस टाइप के RGB light और फिर कंट्रोलर, कई सारे चीजें ये बनाते हैं। और इनके साथ साथ इन लोगों ने बॉक्स में एक हैप्पी नोट दिया हुआ है, आप चाहे तो अगर इनकी प्रोडक्ट बाय करते हो तो इनको जाकर जरूर से रेट कीजिएगा। ये मेरे को फ्लिपकार्ट में से 899 का पड़ा है। तो चलिए आ जाते हैं बॉक्स के ऊपर। इनकी कोई भी प्रोडक्ट आप casiiot की कोई भी प्रोडक्ट बाय करते हैं अमेजोन के ऊपर से, जहां डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा, वहां से अगर आप कोई भी इनकी प्रोडक्ट को बाय करते हो और हमारा coupon code यूज करते हो तो आपको अच्छी खासी डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको 12 वोल्ट 5 एम्पियर का एक अडेप्टर देखने को मिल जाता है जो कि अच्छी खासी क्वालिटी का है, बिल्ड क्वालिटी एकदम अच्छी है, हाँ काम चलने वाली है, मतलब कि एकदम घटिया भी नहीं है और एकदम मस्त क्वालिटी वाला आपको अडेप्टर देखने को मिल जाता है। उसी के साथ साथ बॉक्स के अंदर आपको दो स्पंज देखने को मिल जाता है। अगर डिलीवरी के वक्त मतलब कि कोई भी हादसा हो जाता है तो वो आपके इस RGB light और वगैरह को बचा लेता है। रिमोट देखने को मिल जाता है, कंट्रोलर देखने को मिल जाता है। उसी के साथ साथ आपको एक यूजर मैनुअल प्रोवाइड किया हुआ है, मतलब कि आप पहली बार RGB strip you वगैरह यूज़ कर रहे हो, कैसे कनेक्ट करना है आपको कुछ भी नहीं पता, तो आप इजीली इस यूज़र मैनुअल को पढ़ के कुछ भी समझ पाओ। उसी के साथ साथ इस RGB light के ऊपर आपको 3 मंथ की वारंटी या फिर गारंटी देखने को मिल जाती है, जिससे अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम फ्यूचर में होता है तो आपको इनको कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इनका व्हाट्सअप और कॉन्टैक्ट नंबर ये सभी इस यूज़र मैनुअल में दिया हुआ है। उसी के साथ साथ अब बात कर लेते हैं हम इस के RGB के बारे में। बेसिकली मेरे pc के अंदर एक अलग प्रकार की rgb light लगी हुई है और मेरे पास हाथ में है वो भी अलग प्रकार की rgb light है। जो आप मेरे pc में देख रहे हो बेसिकली तीनों कलर अलग अलग होते हैं, RGB स्ट्रिप ही होता है बट अलग अलग होते हैं, तीनों कलर थोड़े डिस्टेंस में लगाए होते हैं, रेड ब्लू ग्रीन। बट इसके अंदर ये आपको जैसे बताया था फिफ्टी फिफ्टी करके एक एलईडी होता है, इसके ऊपर बेस्ड होता है, मतलब कि एक ही डायोड होता है, उसी के अंदर आपको तीनों कलर देखने को मिल जाते हैं। और अगर आप इन तीनों कलर को मिक्स करके कोई कलर बनाते हो तो उसका जो लाइट एमिशन होता है वो एक अलग प्रकार का होता है, मतलब कि आपको परफेक्ट जो भी कलर आप प्रोड्यूस करना चाहते हो अपने pc के थ्रू या फिर कंट्रोलर के थ्रू, वो आप एकदम परफेक्टली कर सकते हैं। जैसे कि आपको दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा ब्राइट लाइट है। आपको अच्छा खासा रिमोट भी देखने को मिल जाता है जिसके अंदर आपको कई सारे इफेक्ट देखने को मिल जाता है। अभी आप देख सकते हैं प्योर वाइट में ग्लो हो रहा है, यहाँ पे अंदर कोई भी वाइट कलर का लाइट नहीं है, बट तीनों कलर मिक्स होते आपको एक वाइट कलर देखने को मिल जाता है। और मेरे pc के अंदर एक ऑरस का कंट्रोलर भी लगा हुआ है जिसको यूज करके मैं इस rgb light को भी कंट्रोल कर सकता हूँ। उसी के साथ साथ ज़्यादातर मदरबोर्ड में अभी rgb हेडर होता है जिसकी वजह से आप अपने pc के सॉफ्टवेयर थ्रू भी इस rgb light को कंट्रोल कर सकते हैं। उसके बारे में भी आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। आपको अगर pc में लगाना है आप कैसे कंट्रोल कर पाएंगे। आप जैसा कि देख सकते हैं, आपको लाइट की कंडीशन दिखा रहा हूँ कि लाइट कितना अच्छा ग्लो करता है। दूसरी एक चीज़, ये लाइट मैंने फ्लिपकार्ट से बाय किया, मैंने कई सारी लाइट फ्लिपकार्ट और अमेज़न में से मंगवा के देखी, चार पांच जैसी, बट उन सभी में भी आ, कोई भी ऐसे मतलब सेलर जो बेच रहा था, जो फोटोज़ दिखा रहा था, उसी टाइप की लाइट नहीं थी। बट एक लौता ऐसा सेलर था जिसने जो चीज़ दिखाई वो मेरे को मिली। बेसिकली ये लाइट की क्वालिटी भी अच्छी है, RGB स्ट्रिप की क्वालिटी भी अच्छी है, इसके पीछे जो ग्लू लगा हुआ है वो भी मजबूत है। आप कहीं पे भी इस RGB स्ट्रिप को लगाते हो तो ऐसे निकल नहीं जाती जल्दी, मतलब कि दूसरी सारी RGB स्ट्रिप में जो ग्लू होता है पीछे वो घटिया होता है और चिपकता भी नहीं RGB light, और दो तीन दिन में उखड़ जाता है। बट ऐसा इसके केस में नहीं हुआ। अगर आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए हुए लिंक से, अमेजोन वाले लिंक से बाय करते हो और हमारा कूपन कोड यूज करते हो तो आपको अच्छा खासा डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। आपको कूपन कोड हमारे स्क्रीन के ऊपर देखने को मिल जाएगा। अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसी के साथ साथ बाजू में दिए गए हुए बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे हमारे चैनल के सारे नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। अगर अभी तक हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और आपके फ्रेंड के साथ शेयर भी कर दीजिए। तो अब RGB स्ट्रिप को कट करके हमारे pc के अंदर लगा देते हैं। उसके पहले हम pc बंद कर देते हैं और मेरे pc के अंदर भी पहले एक RGB स्ट्रिप, मतलब दो RGB स्ट्रिप लगी हुई थी, उसको भी मैं निकाल के यहाँ पे इस RGB स्ट्रिप के साथ चेंज करने वाला हूँ। मैंने आपको बताया जैसे रेड ब्लू ग्रीन वो तीनों अलग अलग रहते हैं, वो वाले RGB स्ट्रिप मैंने लगाई हुई थी। और ये सस्ती आती है RGB स्ट्रिप, मतलब दो सौ रुपये में आपको चार मीटर तक भी मिल जाती है कभी कभार ये, और ये बहुत सस्ती रहती है। और ये वाले थोड़ी महंगी रहती है, आपको ये चीप क्वालिटी की RGB स्ट्रिप है, ये तीनों अलग कलर रहते हैं। अब इस आर, ये जो RGB स्ट्रिप है आपको उसको अपने मेजरमेंट के हिसाब से आपको लेना है और कट करके बाद उसको सोल्डरिंग कर देना है। तो सोल्डरिंग का प्रोसेस लिख लीजिए। तो अब आ जाते हैं हम एलईडी की सोल्डरिंग की बात कर ले। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको एलईडी स्ट्रिप लेनी है, कैंची लेनी है, उसके साथ साथ आपको सोल्डरिंग आयरन लेना है यानी कि सोल्डर मशीन, उसके साथ साथ कलाई and then soldering paste. Soldering paste आप यूज़ करोगे तो आपका जो एलईडी स्ट्रिप है वो ख़राब नहीं होगा। आपको सोल्डरिंग पेस्ट पहले तो आपके ऊपर से प्लास्टिक निकालना पड़ेगा, इस टाइप से मैं निकाल रहा हूँ। प्लास्टिक निकालने के बाद आपको अपने जो एलईडी स्ट्रिप है उसके ऊपर वेट रखने के बाद वो क्या सीधा रहता है, बाद में मुड़ता वुड़ता नहीं है सोल्डरिंग के टाइम। सोल्डरिंग पेस्ट लगानी है। सोल्डरिंग पेस्ट लगाने के बाद आपको कोई भी ऐसा वायर लेना है जिसके अंदर आपको चार वायर देखने को मिल जाते हैं, रेड, ब्लू, ग्रीन या फिर कोई भी कलर हो सकता है। बट हाँ, आप बाद में टेस्ट करके पता लगा सकते हो कि वो रेड में है कि ग्रीन में है कि ब्लू में है कि वोल्टेज प्लस माइनस है। आप एलईडी के अंदर कोई भी वायर ऐसा उल्टा सुल्टा लगा देते हो तो एलईडी खराब नहीं होता है, वो वर्किंग कंडीशन में रहता है। हाँ, but A R G B light में ऐसा उल्टा उल्टा करते हो तो वो A R G B light खराब होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। उसी के साथ साथ अब आपको मैं अपना pc में RGB हेडर कहाँ पे होता है, लोकेटेड कहाँ पे होता है, वो दिखाने वाला हूँ। ये सिर्फ अभी के जो नए लेटेस्ट जनरेशन के मदरबोर्ड होते हैं उसी में अवेलेबल होता है। कोई भी पुराने जनरेशन वाले मदरबोर्ड में ये RGB हेडर नाम की चीज़ होती ही नहीं है, क्योंकि ये अभी की चीज़ है जो कि RGB जो मदरबोर्ड सपोर्ट करता है उन सभी चीज़ों में ही आता है। जैसे कि बी फोर फिफ्टी हो गया या फिर ऐसे कोई बड़े बड़े मदरबोर्ड हो गए जो कि आपको साढ़े सात साढ़े आठ हज़ार के ऊपर देखने को मिल जाता है, उन सभी में आपको RGB हेडर देखने को मिल जाता है। तो अभी यहाँ पे बात कर लेते हैं कि मैंने कहाँ पे अपने pc के अंदर लगाई हुई RGB लाइट। तो बेसिकली नीचे की ओर और पीछे जो मेरा RGB फैन है, मतलब ये ये रेड एलईडी फैन था, मैंने उसको RGB में कन्वर्ट कर दिया। वो कैसे किया उसका भी वीडियो आपको डेडिकेटेड देखने को मिल जाएगा। ऊपर की ओर मैंने RGB स्ट्रिप लगाई हुई है। उसके साथ साथ आगे के जो मेरा फैन है वो ए RGB फैन है। आपको पता नहीं है तो आपको बता दूँ ए RGB क्या होता है, उसके बारे में एक अलग डेडिकेटेड वीडियो आएगा, उसके लिए भी रेडी रहेगा आपको। तो अब आ जाते हैं हमारे मॉनिटर के पीछे। मैंने कैसे RGB स्ट्रिप अपने मॉनिटर के पीछे लगाई हुई, बेसिकली कंट्रोलर जो हमको बॉक्स में मिला था उसी को यूज़ करते हुए मैंने RGB स्ट्रिप अपने मॉनिटर के पीछे लगाई हुई है। और मॉनिटर में मैंने ऊपर और नीचे दो साइड में RGB स्ट्रिप लगाई हुई है। बेसिकली एक हाफ हाफ मीटर का दोनों को कट करके मैंने वो मॉनिटर में लगा रखा है। दोनों की साइज ऊपर और नीचे सेम टू सेम है और मैं अपने जो रिमोट है उससे मैं कंट्रोल कर सकता हूँ। अब आ जाते हैं कि ये प्रोडक्ट बाय करना चाहिए या फिर नहीं। बेसिकली ये लाइट आपको एक वैल्यू फॉर मनी प्राइसिंग के साथ आती है, मतलब कि आपको बहुत ज़्यादा पे भी नहीं करना पड़ रहा है और यहाँ पे आपको RGB स्ट्रिप की क्वालिटी और लाइटिंग इफेक्ट भी अच्छे खासे कंट्रोलर में देखने को मिल जाते हैं। उसी के साथ साथ आपको चार मीटर की एलईडी स्ट्रिप इसी बॉक्स में देखने को मिल जाती है। अगर आपको इस लाइटिंग किट के बारे में कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट कर दीजिए या फिर डायरेक्ट मेरे को इंस्टाग्राम में डीएम कर दीजिए, मैं आपको सारा रिप्लाई दे दूंगा। उसी के साथ साथ अगर आप ये RGB स्ट्रिप मेरे नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई हुई लिंक से बाय करते हो तो हमारे चैनल को थोड़ा सपोर्ट मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आपको नीचे coupon code भी देखने को मिल जाएगा, जिसको यूज करते हो तो आपको टेन टू फिफ्टीन परसेंट का डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। इसके बाद मैं एक नया वीडियो भी लेके आने वाला हूँ जहां पे मैं RGB स्ट्रिप को वाईफाई के थ्रू भी कंट्रोल करने वाला चीज भी लेके आना हूँ, एलेक्सा के और गूगल होम मिनी या फिर गूगल से भी आप कैसे अपने RGB स्ट्रिप को ऑन कर सकते हो, ऑफ कर सकते हो, वो सारा एक अलग मैं वीडियो लेके आने वाला हूँ। अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कीजिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बाजू में जाके घंटे को भी दबा दीजिए, जिससे आपको हमारे चैनल का नोटिफिकेशन भी देखने को मिल जाएंगे। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।